Back dear student. इस वीडियो सीरीज में हमने कुछ इंडियन, कुछ वेस्टर्न, संस्कृत, ग्रीक, कुछ ऐसे प्रोमिनेंट फिगर्स जो थिएटर फील्ड में बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, जिन्होंने बहुत अच्छे प्लेज लिखे हैं, प्ले राइट के बारे में हम लोगों ने लोगों ने डिस्कशन किया। इसके पहले वाले वीडियो में मैंने बात की थी नंद किशोर आचार्य की, जो कि इंडियन प्ले राइट हैं। न केवल वो प्ले राइट हैं बल्कि वो पोइट हैं, क्रिटिक्स हैं और वो प्रोफेसर भी हैं आईआईटी हैदराबाद में। उनका एक बहुत बहुचर्चित नाटक है देहांतर। आज इस वीडियो में मैं आपको देहांतर का जो story plot है उसके बारे में जिक्र करूंगा। इस नाटक के मुख्य किरदार जो हैं वो हैं ययाति, जो कि एक चक्रवर्ती सम्राट हैं। उनकी वाइफ हैं शर्मिष्ठा, उनकी एक और वाइफ है जिसका नाम है देवयानी। और प्ले में ही ऐसा पता चलता है कि इंद्र जो हैं, देव इंद्र, वो एक कन्या भेजते हैं बिंदुमती, और बिंदुमती भी बाद में इनसे ययाति जो हैं इनसे विवाह करती हैं। तो नाटक की शुरुआत कह सकते हैं कि इस नाटक में तीन अंक हैं, मतलब इस नाटक को तीन पार्ट्स में लिखा है उन्होंने, नंदकिशोर आचार्य जी ने देहांतर को, और हर अंक में कुछ एक दो एक दो दो तीन दो तीन सीन्स हैं। मुख्य किरदार ययाति, उनकी वाइफ शर्मिष्ठा, देवयानी। देवयानी का जिक्र ही है इस नाटक में, लेकिन देवयानी की कहीं पर भी प्रेजेंस नहीं दिखाई है। बिंदुमती, बिंदुमती की प्रेजेंस भी है, जिक्र भी है। उनका पुत्र पुरु और एक दासी मंगला। इतने कैरेक्टर्स हैं इस नाटक देहांतर में, जिसको नंदकिशोर आचार्य जी ने बखूबी लिखा, बहुत खूबसूरती के साथ लिखा है। नाटक शुरू होने के पहले जो चक्रवर्ती सम्राट ययाति हैं, उनको असुरों के जो गुरु हैं शुक्राचार्य, वो श्राप दे देते हैं कि आप अभी जिस एज में हैं उससे आप सीधे वृद्धावस्था में पहुंच जाएंगे। इसको एग्जाम्पल के तौर पे ऐसे मानते हैं कि उनको श्राप दिया, उस टाइम पे वो फोर्टी की एज में थे और अचानक से वो एटी नाइन्टी की स्टेज एज में पहुंच गए, वो वृद्ध हो गए। लाख मिन्नतें करने के बावजूद, माफ़ी मांगने के बावजूद, उनसे क्षमा याचना के बावजूद शुक्राचार्य कहते हैं कि ठीक है, मैं श्राप तो वापस नहीं ले सकता, लेकिन मैं ये इसका सॉल्यूशन बताता हूँ कि अगर कोई स्व इच्छा से अपनी जवानी आपको दे दे और आपका बुढ़ापा ले ले तो ये चीज़ चेंज हो सकती है।
तो अब सीन शुरू होता है, उसके पहले ये चीज़ घट चुकी है। ययाति जो है वो बुज़ुर्ग हो चुके हैं। शर्मिष्ठा उसी दुख में अपने रूम में अंधेरा करके बैठी हैं, तभी मंगला की एंट्री होती है और मंगला कहती है कि आपने पूरे महल में अंधेरा कर रखा है, ये अशुभ है। तो वो बोलते हैं जिसके जीवन में इतना अंधकार हो वो सिर्फ़ कमरे में, कक्ष में उजाला करके क्या करे। तभी ययाति की एंट्री होती है। ययाति वापस अपनी रियल एज में आता है। शर्मिष्ठा देखकर चौंक जाती है कि ये कैसे पॉसिबल हुआ, क्योंकि ये तभी पॉसिबल था जब कोई अपना एज इनको दे दे, ययाति को। थोड़ी देर बाद उसी कक्ष में पुरु का प्रवेश होता है। मंगला पुरु को लेकर आती है। तो पुरु जो हैं वो बुज़ुर्ग हैं। पुरु ययाति और शर्मिष्ठा का पुत्र है जो कि यंग है, लेकिन अब जब उसकी पहली ही एंट्री हो रही तब वो बुज़ुर्ग हो गया है, वृद्ध हो गया है। शर्मिष्ठा देखकर बहुत दुखी होती है और फिर रिवील होता है, ययाति बताते हैं कि जो पुरु है, जो तुम्हारा पुत्र है, उसने तुम्हारी कोख को धन्य कर दिया और उसने इतना बड़ा त्याग दिया है, त्याग किया है मेरे लिए। शर्मिष्ठा इस बात से बहुत दुखी होती है। तो जो ययाति हैं वो बोलते हैं कि क्या तुम्हारे पुत्र ने अपना यौवन मुझे देकर कोई अपराध किया है या मैंने उसके यौवन लेके कोई अपराध किया है? तो शर्मिष्ठा कहती नहीं, पुत्र तो आपका है, मेरी तो सिर्फ़ कोख है। इस तरीके का कॉन्वर्जेशन होता है, लेकिन कहीं ना कहीं जो शर्मिष्ठा है वो बहुत दुखी होती हैं पुरु के इस डिसीज़न से, और वो फिर पुरु से दूसरे सीन में बातचीत भी करती हैं कि तुमने इतना बड़ा बलिदान क्यों किया अपने पिता के लिए। तो वो बोलता है कि सिर्फ़ पिता के लिए नहीं माँ, आपके लिए भी और अपनी ऋण मुक्ति के लिए भी मैंने ये बलिदान दिया है। उसके बाद टाइम बीतता है और जो बिंदुमती हैं, बिंदुमती के साथ ये जो ययाति हैं, इनका फ़िज़िकल रिलेशनशिप इस्टेब्लिश होता है। अब जब ययाति जो हैं, चूँकि वो अपना बुढ़ापा तो अपने पुत्र पुरु को दे चुके हैं, तो उनका जो पुरुषार्थ है या उनके अंदर जो जो जवानी है, जो एज है, यंग एज, वो किसकी है? अपने बेटे पुरु की है।